जब मैं बात करता हूँ गुड्स ट्रांसपोर्ट सर्विस की तो ये एक बड़ा है, एक बड़ी पिक्चर है गुड्स ट्रांसपोर्ट। गुड्स ट्रांसपोर्ट में रेलवे भी आ सकता है, एयर भी आ सकता है, बाय रोड भी आ सकता है। GTA एक छोटी टर्म है। तो अभी हम किसे डिस्कस कर रहे हैं? गुड्स ट्रांसपोर्ट सर्विस को, कि ऐसी सर्विस जिसमें गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन होती है। तो उन्होंने क्या बोला कि गुड्स ट्रांसपोर्ट EXEMPT है, ठीक है ना। गुड्स ट्रांसपोर्ट अगर आप बाय रोड करते हो EXEMPT है, अगर वाटर के थ्रू गुड्स को इधर से उधर ले जाते हो EXEMPT है। इसने क्या बोला, गुड्स अगर आप गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते हो बाय रोड EXEMPT है, और पानी के माध्यम से लेके जाते हो तो भी EXEMPT है। लेकिन अगर तुम बाय रोड लेकर जाते हो तो दो केस में टैक्सेबल है। बाय रोड अगर लेके जाते हो तो कितने केस में टैक्सेबल है? दो केस में। पहला केस क्या है, कोरियर एजेंसी लेके जा रही है तुम्हारे गुड्स, या अगर कोई GTA लेकर जा रहा है तुम्हारे गुड्स तो ही टैक्सेबल है। समझ में आई कहानी या नहीं? इन्होंने क्या बोला कि बाय रोड अगर गुड्स लेकर जाओगे डेट इज EXEMPT, लेकिन दो केस में टैक्सेबल है। तो अगर कोरियर एजेंसी से तुम अपने माल को इधर से उधर भिजवा रहे हो तो डेट इज टैक्सेबल, और अगर GTA से भिजवा रहे हो तो टैक्सेबल है। किससे भिजवा रहे हो? GTA से टैक्सेबल। तो अगर कोई GTA ही नहीं है, अगर कोई GTA ही नहीं है और माल को इधर से उधर लेकर जा रहा है तो that is exempt, that is exempt. कैसे EXEMPT? एंट्री नंबर 18। तो भाई अगर आप अपने पी एंड एल में खर्चा डालते हो, कार्टेज इनवर्ड, फ्रेट इनवर्ड, और वो GTA के थ्रू नहीं है, सर हमें कैसे पता लगेगा GTA है या नहीं है? भाई GTA का मतलब होता है, ठीक है, GTA का मतलब होता है जो बिल्टी इशू करता है, जो क्या इशू करता है? बिल्टी इशू करता है। जो बिल्टी इशू करता है वो GTA है। समझ आई मेरी बात या नहीं? बॉर्डर, ये अभी फिल्म आई थी, कितने लोगों ने देखी? गदर टू, गदर टू कितने लोगों ने देखी मूवी? गदर टू में सन्नी देओल, गदर टू में सन्नी देओल मिलिट्री वालों से मिलिट्री का सामान लेके ऊपर फौजियों तक पहुंचाता है। तो बोलो सन्नी देओल GTA है या नहीं है? बोलो सन्नी देओल GTA है या नहीं है? आंसर इज नो, क्योंकि सन्नी देओल ने बिल्टी नहीं इशू करी।
ठीक है ना, समझ आई मेरी बात? बोलो। अब यहां पर यह चीज हमारे को समझ आ गई। सर क्या आप बिना gta बने गुड्स ट्रांसपोर्ट का काम कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं, हाँ प्राइवेट व्हीकल से कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते? अब मैं तुम्हें बताता हूं, तुम्हें पता है मैंने एक छोटा हाथी खरीद रखा है। छोटा हाथी जानते हो या नहीं? तो तुम्हें दिखाता हूं। मैं तुम्हारे को संडे सैटरडे क्लास कराता हूं और बाकी टाइम दिन में छोटा हाथी चलाता हूं, ठीक है ना। इसे दिखाता हूं मैं, छोटा हाथी, छोटा हाथी ट्रांसपोर्ट व्हीकल है ना, ठीक है ना, छोटा हाथी ट्रांसपोर्ट व्हीकल है ना। आ गया ना, देखो हाथी नहीं आया, इसी का नाम है छोटा हाथी, ठीक है। हिंदुस्तान है, किसी को कुछ भी नाम दे देते हैं। तुम्हें क्या लग रहा था मैं बोलूंगा छोटा हाथी तो यहां पर छोटा हाथी आ जाएगा, मारुति ने इसे नाम दे दिया छोटा हाथी, ठीक है ना। अब ये छोटा हाथी मैं चलाता हूं, अब अगर मैं gta बन के चलाऊंगा तो टैक्सेबल हो जाएगा, मैं gta बनता ही नहीं। अगर मैं gta नहीं बनूंगा तो मेरा क्या नुकसान है और जिसका मैं माल लेकर जा रहा हूं उसका क्या नुकसान है? बोलो, कोई नुकसान है? gta से माल नहीं डिलीवरी करा रहे, KAPIL JAIN से करवाएंगे। KAPIL JAIN के पास छोटा हाथी है, सुबह माल देंगे शाम को उतार देगा। बोलो कोई देगा तुम में से मुझे कोई माल दो कि सर ये मेरा माल है, ये यहां से उठाओ दिल्ली से और यूपी ले जाओ, 5 लाख का माल है, दो। को, कोई कोई कह रहा है हाँ सर मैं, मैं gta के चक्कर में नहीं पड़ना चाहता, KAPIL JAIN से माल लेके जाऊंगा। प्रदीप बागड़ी कह रहे सर नहीं देंगे। अरे क्यों नहीं दोगे प्रदीप बागड़ी जी? अरे मैं तो छोटा हाथी खरीदा है तुम्हारे लिए, मैं चला रहा हूं यार। ये कह रहे हैं तो हम तुम्हें देंगे ही नहीं माल। ये कह रहे हैं मंसूर खोजा जी दोस्तों, ये, ये अब मंसूर खोजा जी ने दे दिया मुझे विश्वास दिखाकर। मंसूर खोजा जी ने मुझे 5 लाख का माल दे दिया, मेरे छोटे हाथी में डाला और मैं लेके चला गया, और लेकर चला गया वो माल, और उस माल को ले जाके बेच दिया मैंने। या रास्ते में किसी ने, पुलिस ने पकड़ा, मैंने कहा ले लो भाई साहब। तो सर gta को क्यों देते हैं माल? gta को जब माल देते हैं तो gta उसे एक बिल्टी इशू करता है और उस बिल्टी पर यह लिखा होता है मैं मां कसम खाता हूं। उस बिल्टी पे gta ये लिख कर देता है कि मैं मां कसम खाता हूं ये माल मेरा नहीं है, ये माल मंसूर खोजा जी का है और मैं तो इसका रास्ते का मालिक हूं, सिर्फ मैं तो इसका रास्ते का मालिक हूं, रखवाला हूं, बाकी मैं माँ कसम खा रहा हूं मेरा कोई माल नहीं है भाई साहब। ये ये तो मंसूर खोजा जी का माल है, उन्होंने मुझे दिया है और ये माल मैं ले जाकर उमाकांत चौरसिया जी को दे दूंगा। और जैसे ही वो ये माँ कसम खा लेता है उस बिल्टी पर, तो वो रास्ते में कोई हेरा फेरी नहीं कर सकता, रास्ते में कोई चोरी नहीं कर सकता। तो इसलिए सारी दुनिया जो अपना गुड्स ट्रांसपोर्ट कराती है 90% केस में GTA से कराती है और 10% केस में अदर देन GTA होता है। और जब वो अदर देन GTA होता है, अदर देन GTA पर कोई भी GST नहीं है, वो EXEMPT है। GST किस पर है? सिर्फ और सिर्फ GTA पर। किस पर है? GTA पर। यार तुम सुन लो मेरी बात, एक व्यक्ति ने पी एंड एल में खर्चा डाल रखा था कार्टेज का, 1 लाख रुपए का, आरसीएम पे नहीं कर रखा था। अब वो मेरे पास आया रोता रोता, कह रहा सर आरसीएम पे नहीं कर रखा है और डिपार्टमेंट वाले कह रहे हैं GST पे करो, आरसीएम पे करो, क्योंकि भाई साहब ये GTA है और GTA पर आरसीएम है, तुम्हें पे करना है। मैंने कहा तू क्या, क्या सबूत है GTA? कह रहा बिल्टी है। मैंने फाड़ दे सारी बिल्टी को, उसने सारी बिल्टी फाड़ दी, उस पर कोई बिल्टी ही नहीं थी, ठीक है ना। गा-, जो माल आ रहा था ई वे बिल पे गाड़ी का नंबर था, और उस व्यक्ति ने प्रूव कर दिया ये कि भाई ये GTA ही नहीं है, पता नहीं कैसे करा कैसे नहीं करा। कह रहा साहब ये तो लोकल ट्रक वाला था, मैं तो उससे माल लेता था डालता था, बस बात खत्म। बात कर लो, फोन कर लो उससे, साहब ये एक बिल देता था मेरे को, बिल्टी तो देता नहीं था कोई, एक बिल देता था, और ये GTA नहीं है। तो अगर वो GTA नहीं है तो आरसीएम लगेगा क्या? बोलो जल्दी जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी बोलो, आरसीएम ही नहीं लगेगा। अरे सर्विस ही EXEMPT है, अरे वो सर्विस ही EXEMPT है। समझ आई कहानी या नहीं? बोलो कहानी समझ आई या नहीं? बोलो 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 जल्दी। चलो तो GTA is clear to all of you, transportation services all of you clear? बोलो हाँ सर। अब मुद्दा आया, अब ये कह रहा है GTA की सर्विस भी EXEMPT है। अभी तो ऊपर क्या कह रहा था, GTA की टैक्सेबल है। एंट्री नंबर, एंट्री नंबर 18 में क्या कह रहा था, GTA is taxable, goods अगर लेकर जाओगे GTA से टैक्सेबल है। अब ये देखो ये अपनी बात से पलट गया एंट्री नंबर 21 में। एंट्री नंबर 21 में आके क्या कहता है, GTA की सर्विस EXEMPT है। अगर GTA कौन कौन से गुड्स लेकर जा रहा है, अगर वो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस लेकर जा रहा है। अब जैसे यहां पर वर्ड लिखा रहता है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, लोग बाग इसे समझ लेते हैं EXEMPT प्रोड्यूस। नहीं, ऐसा नहीं है। यहां पर वर्ड है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, कि अगर एग्रीकल्चर प्रोड्यूस लेकर जाओगे तो gta हो EXEMPT है। अगर दूध नमक ये लेकर जाओगे ये EXEMPT नहीं है। अब तुम समझो, हो सकता है ये टैक्सेबल हो, हो सकता है ये टैक्सेबल हो। हम किसकी बात कर रहे हैं? गुड्स की बात नहीं कर रहे भाई, हम किसकी बात कर रहे हैं? gta सर्विस की। तो अगर gta ये सारे सामान लेकर जाएगा तो ये EXEMPT है, ठीक है। मैंने सन्नी देओल से पूछा कि भाई ये तुम मिलिट्री के सामान लेकर जाते हो, कह रहा बाबूजी भी EXEMPT है, EXEMPT नोटिफिकेशन है। जिसने गदर टू मूवी देखी होगी उसमें सन्नी देओल बताता है, उसमें सन्नी देओल ने क्लियर बोला है कि भाई साहब एंट्री नंबर 21 से वी आर EXEMPT, क्योंकि हम डिफेंस और मिलिट्री इक्विपमेंट लेके जाते हैं, ठीक है ना। समझ में आई? सर टेम्पू वाला कंप्लीट मंथ का एक बिल इशू करता है तब वो gta है ही नहीं। gta तो वो है जो हर बार माल लेकर जाएगा और मां कसम खाएगा। समझ में आया जैन साहब? बिल्टी देगा। हाँ, जो जिस पेपर पे वो मां कसम खाता है उसे बिल्टी बोलते हैं। अब यहां पर कंडीशनल एग्जेम्पशन कहां से आ गई? ये वो वाली नहीं है। और मजे की बात समझो, फिर एक और एंट्री आई, एंट्री नंबर 21 है। <laughs> यह कह रहा है अगर gta ने सर्विस दी अनरजिस्टर्ड पर्सन को, वो भी EXEMPT है। यह कह रहा है gta भी सर्विस दे रहा है अनरजिस्टर्ड को, वो भी EXEMPT है, including unregistered casual taxable person other than following. इनको छोड़कर, इनको छोड़कर अगर gta कोई भी सर्विस दे रहा है वो EXEMPT है। इसके बाद फिर एक एंट्री आई कि अगर gta सर्विस दे रहा है इन लोगों को तो भी EXEMPT है।